बगवान वाल में की छीके प्रकत जिवस के उपलक्ष में विशाज़ बगवान वाल मिकी के जीवन से जुड़ी जांकियां पेश की गई ताकि लोग उनके जीवन को समझ सके शोबा यात्रा में शिर्कत करने पहुंचे सांसर रवनीश सिंग बिटू और राजकुमार वेरका ने इस तोरान कहा की देखिए वहां पे जो रेल हाथा हुआ हे वहां नीचे कितनी बीड़ और दूसरी बात यह है कि ये पास में 130 की स्पीड पे वो ट्रेन को लेकर के आए हैं और बिना इनक्वारी किये बिना किसी जांच किये और उनको एनोसी दे दी गई कि उनको कह दिया गया कि नई रेलवे का कोई दोश नहीं है मैं कह रहा हूं कि ये रेल मंत्री फोरी तोर पर अस्तिफा दे और रेल के तमाम अधिकारी को उपर कारवई हो और उनके खिलाब एफ़ाई अरदर्ज हो और तमाशा कर रहा है सुकबीर बादल और उनको चाहिए क कि अब को कि वह खुद विरोधी अंदोलन की और बढ़ा हुआ है और उन्हें मालुम है कि उसने जेल में जाना है और जेल में बचने के लिए हमारे उपर इलजाम लगा रहा है ये जूटे लगाना हम दुवाली नहीं मनाएंगे अमसार के लोग दुवाली नहीं बगवान वालमीगी जी का परकट द्वसा है आज तो सारे लुध्याने में या सारी दुनिया में बड़े चाओं और अमंगों से ये मनाया जाता है तो लुध्याना में भी मैं समझता हूँ हर जगा शोबा जातरा है निकलती हैं पार्ट होते हैं तो और बगवान वालमी की जी को याद किया जाता है तो ये प्रेड़ ना ली जाती है भी उनके दखाए हुए रास्ते पे हम चलें और जो जो काम अधूरे रह चुके हैं समाज के वो पूरे करें यही प्रतिग्या आज के दिन लेते हैं वेरका जी क्योंकि अमरसर से आएं हैं उनकी भाबनाएं हैं बहुत बड़ा इंसिडेंट जो हुआ है और एकों लोगों के जो गर हैं वो तवा हो गई डेथ्स हो गई मौत हो गई तो भी दसेरे वाले दिन बहुत ही दुखदाई ये गटना है तो अपना अपना तरीका है य परवारों के साथ खड़े होने का दिखने के लिए जो जो भी हमें करना चाहिए क्योंकि उनके तो परवार चले गए वो आपस नहीं आएंगे तो हमें उनके दुख में शरीक होने के लिए जो सहानबूती हम पेश कर सकते हैं वो हमें करनी चाहिए कमांडिंग जड़ी टीम है सारे में सारे कॉंसवरा दा जिना दे उप्राले सदका ही जड़ा समुचा वालमी की समाज एक चंडे थले आया तेस विशाग आयोजन इस प्रोग्राम नो ऐसी आयोजित कर सके हैं कैमरामेन अमन दीप के साथ शिप्रा पसरीजा टाइम्स पंजाब टीवी कि अग्रामेन अमन दीप कर सके हैं